सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खा।
देखिए क्या है कि पिछले आठ महीने से जब से हम यहाँ लगातार मीटिंग कर रहे हैं तो हमारे कई साथियों ने कहा कि ये जो आप मीटिंग लगा रहे हैं, इस मीटिंग में जो आप करते हैं काफी सीरियस चर्चा करते हैं, तो इतनी सीरियस चर्चा अगर आप करेंगे तो हमारे जो साथी हैं कहीं ऐसा ना हो कि वो दिल के मरीज हो जाएं, उनको कहीं ब्लड प्रेशर बढ़ जाए, तो इसमें एक आध दिन कार्यक्रम ऐसा भी लगाइए कि मनोरंजन हो जाए। तो मनोरंजन के लिए हमने यहाँ पॉलिटिशियन का कार्यक्रम लगा दिया कि भाई महीने में एक दिन हम पॉलिटिशियन पे चर्चा करेंगे। और हरियाणा की एक खास बात है कि खाना पचाने के लिए लोग हुक्का बैठ के और पूरी राजनीति वहां करते हैं। वो आधा घंटा एक घंटा जब हुक्का पीते हैं तो उसमें प्रधानमंत्री भी बन जाते हैं और मुख्यमंत्री बन जाते हैं, पुराने मुख्यमंत्रियों को भी उखाड़ लेते हैं, नए वालों को भी उखाड़ लेते हैं। ये हमारे यहाँ मनोरंजन का पसंदीदा कार्यक्रम है। और हकीकत यह है कि जितनी पॉलिटिक्स हो रही है, जितनी पॉलिटिक्स कहीं चल रही है, वो सबसे ज्यादा पॉलिटिशियन हम ही हैं। हमारे यहाँ तो बच्चा बच्चा पॉलिटिशियन है। जरा सा ये मनोरंजन का कार्यक्रम लगा नहीं तो 170 आदमी इसमें पूरा मनोरंजन दबा के कर रहे हैं। और कमाल की बात है कि ये सारे बहन भाई हैं आपस में, और सारे बहन भाई हैं मगर फिर भी मनोरंजन कर रहे हैं, और ये करना चाहिए, अच्छी बात है। मगर पॉलिटिक्स आपके हाथ से जा चुकी है। जा इसलिए चुकी है क्योंकि जिस चीज को आपकी पहुंच से दूर करना हो उसको या तो बंद कर दो और या उसको इतना महंगा कर दो कि आप उस तक पहुंच ना पाओ। तो पॉलिटिक्स बंद तो नहीं हो पाई, इसलिए इतनी महंगी कर दी, इतनी महंगी कर दी कि दिल्ली जैसे छोटे से इलेक्शन में जहां डेढ़ करोड़ दो करोड़ सारे लोग हैं और मुश्किल से सत्तर अस्सी लाख या वोटर होगा, वहां भी एक एक पार्टी के दो दो हजार तीन तीन हजार करोड़ रुपए लगते हैं। एक एक कैंडिडेट के पीछे दस दस करोड़ बीस बीस करोड़ तीस तीस करोड़ रुपए लगता है। इसलिए पॉलिटिक्स अब आपके बस की नहीं है। पॉलिटिक्स को आप भूल जाइए, पॉलिटिक्स से आप जीत नहीं पाएंगे। और जहां आपने ताले चाबी खोले और जहां आपने एक आध बार सफलता प्राप्त की किसी के ऊपर या किसी के भरोसे से या गठबंधन से या मिलके या जुल के, उसके रिजल्ट भी आपने देख लिए कैसे हैं कैसे नहीं है। अब पॉलिटिक्स की सूरत यह है कि इक्यावन परसेंट बहुमत चाहिए। अब इक्यावन परसेंट से ऊपर आपके पास हो तो, तो आप पॉलिटिक्स में हाथ रख सकते हैं, और अगर नहीं है तो फिर लोगों को इकट्ठा कर लीजिए, क्योंकि बिना पॉलिटिक्स के भी काम हो जाता है, बिना राजनीति के भी काम हो जाता है। संविधान की यही खास बात है कि जितनी शक्ति हम राजनीति में लगाते हैं, अगर उसकी दस परसेंट शक्ति भी हम इकट्ठा होने में लगा दें, पांच परसेंट शक्ति भी अगर हम इकट्ठा होने में लगा दें और खाली इकट्ठे होने की हवा भी बना दें, तो हमारा राजनीति से भी ज्यादा भला हो जाएगा।
क्योंकि राजनीति में भले की गारंटी खत्म हो चुकी है। जब आदमी हमारे पास आता है तो कहता कुछ और है और जब वहाँ पहुँच जाता है तो करता कुछ और है। और हम उसको मंजूर कर रहे हैं, हमने बाकायदा उसको मंजूरी दी हुई है, इसलिए हम पाँच साल तक उससे पूछते भी नहीं है कि तू कह के तो कुछ और गया था और कर कुछ और रहा है। तो हम ये कहते हैं अगली बार तुझे देखेंगे, यानी पाँच साल का लाइसेंस हमने उसको दे दिया। पलट कर आज तक किसी वोटर ने ये नहीं पूछा कि तू क्या कर रहा है और क्या करने आया था और क्या करके यहाँ गया है। इसलिए पॉलिटिक्स की बात यहाँ जो हम करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ मनोरंजन के लिए करते हैं। यहाँ कोई बड़ा पॉलिटिशियन नहीं आने वाला। एक आध बार बड़ा पॉलिटिशियन आया था, वो भाग गया यहाँ से, क्योंकि उससे सवाल पूछने लगे। तो पॉलिटिशियन का इसलिए यहाँ रखते हैं कि भाई लोगों को ये पता चल जाए कि हम सारे के सारे जितने पॉलिटिशियन हैं हम आपस में बहन भाई हैं और हमको भी इकट्ठा होना है। और जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे तब तक हम पॉलिटिक्स में कुछ नहीं कर सकते। पैसे हमारे पास है नहीं, चुनाव बहुत महँगे हो गए हैं और हर पॉलिटिशियन ये चिल्ला रहा है कि ईवीएम हटाओ, ईवीएम हटाओ, और ईवीएम हटती नहीं है। और सारे के सारे पॉलिटिशियन मिलके गए थे इलेक्शन कमीशन में, बाकायदा इसकी न्यूज है, उन्होंने कहा था कि ईवीएम हटाओ, इलेक्शन कमीशन ने कुछ नहीं किया। इसलिए ये सारी चीजें बड़े लेवल की हैं, हमें छोटे लेवल में आ जाना चाहिए, मनोरंजन खूब करना चाहिए। मेरे इस जो कंसेप्ट है उसको बताने के बाद भी आप खूब जम के मनोरंजन करना, मगर मन के अंदर कटुता मत लाना, कठोरता रखना, वाद विवाद करना, पॉलिटिक्स को देखना समझना, मगर दिल से मत लगाना भाई, क्योंकि पॉलिटिशियन किसी का सगा नहीं है। जो पॉलिटिशियन हो गया उसको सिर्फ अपनी कुर्सी दिखाई देती है, ना तो हम दिखाई दे देते हैं, ना उसे अपनी बीवी दिखाई देते हैं, ना बच्चे दिखाई देते हैं। आप हजारों पॉलिटिशियन को देख लो, उनको ये कहना कि ये बदल गया, ये ऐसा हो गया, वैसा हो गया, हमारी बेवकूफी है, टाइम खराब है, वो सब बदल जाते हैं, सारे बदल जाते हैं। कुछ नाटक करते हैं ना बदलने का, कुछ खुल के बदल जाते हैं, बस इतना अंतर है। हमें पॉलिटिशियन से कुछ नहीं मिलने वाला। पॉलिटिशियन से तब मिल सकता है जब पॉलिटिशियन के पीछे हम लगातार पाँच साल तक खड़े होकर कहें कि तुझे ओए हमने भेजा किसने था, ओए तू कर क्या रहा है, ओए ये क्या किया। इस लैंग्वेज में अगर आपकी ताकत है उससे बात करने की, ओए कह के बात करने की, तो तो आप पॉलिटिक्स से कुछ ले सकते हैं। और आप ये कहें साहब कहाँ गए, साहब ये क्या हो गया, साहब मैं मर गया, साहब ऐसा हो गया, तो साहब ना करे कुछ भी। इसके लिए जरूरी है कि हमको वो ताकत लेनी है जिससे पॉलिटिशियन बनता है। हमें पॉलिटिशियन नहीं बनना है, हमें वो ताकत लेनी है जिससे पॉलिटिशियन बनता है। और वो ताकत संविधान ने हमको दे रखी है, और वो ताकत है जनमत की, मत की। इसी मत को लेने के लिए तो आता है। पाँच साल में तीन बार जो हमारे आगे घुटने पकड़ता है और हमसे मीठी मीठी बातें करता है, वो हमारी भीड़ और हमारे मत को चाहता है।
और वो इसको ले जाने में सफल है। पहले तो वो हमें आपस में लड़ाता है, सारे पॉलिटिशियन हमको आपस में लड़ाते हैं और बारी बारी से आते हैं, हम इसको समझ नहीं पाते और हमारा कोई कल्याण नहीं करते। अगर हमारा कल्याण होना होता तो सत्तर साल में हम यहाँ झगड़ नहीं रहे होते। दरअसल हम मुद्दे की बात नहीं कर रहे कि सत्तर साल में किसी पॉलिटिशियन ने हमें कुछ दिया ही नहीं। किसी भी पॉलिटिशियन को आप उठा लो, अगर उसने कहीं बाबा साहब की बात को आगे बढ़ाया हो या बाबा साहब की बात जहाँ है वहाँ उसने रोकी हो, चाहे इधर का हो चाहे उधर का हो चाहे ऊपर का हो या नीचे का, कोई सा पॉलिटिशियन हो, तो आप इसमें देख लीजिए कि वो बात सच है या नहीं है। हकीकत यह है कि जितने भी पॉलिटिशियन आए हैं उनके होते सोते हमारा संविधान हमारे हाथ से निकल गया, हमारे सारे अधिकार हमारे हाथ से निकल गए। और ये पॉलिटिशियन इकट्ठे नहीं हुए कभी, ये कमाल की बात है। इसको आप ध्यान रखो कि हमें आपस में लड़ा के ये बड़े सुखी होते हैं। अगर हम लड़ना बंद कर देंगे तो ये दुखी हो जाएँगे, क्योंकि अगर हम आपस में लड़ना बंद कर देंगे तो इन सबसे पूछेंगे कि तुम्हारे जो एजेंडे थे उनको निकाल लो भाई। इन्होंने जो एजेंडा बना रखा है जिसको वो चुनाव से पहले घोषणा पत्र बोलते हैं, अगर आप उस घोषणा पत्र को उठा के देखोगे तो लगभग वो सारे एक से हैं। उन सब में सब में हमारे कल्याण की बात है, उसमें एक भी बात उल्टी नहीं है। तो कोई तो पूरा करता, ए ए पार्टी वाला करता, बी वाला करता, सी वाला करता, डी वाला करता। तो हो क्या रहा है कि ए वाला जब पार्टी में आता है तो वो अपना कोई एजेंडा पूरा नहीं करता, तो फिर बी वाला पार्टी में आ जाता है तो वो भी नहीं करता, फिर सी वाला आता है तो वो भी पूरा नहीं करता। और हमको A B C D E F में बांट कर वो खुश रहते हैं, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, नेता तो वहाँ मजे मार रहा है और उसकी वकालत हमारे जैसे मूर्ख लोग आपस में करते रहते हैं और आपस में लड़ते रहते हैं और आपस में दुश्मनी पैदा कर लेते हैं और वो साफ छूट जाते हैं सारे नेता। उन नेताओं को कोई चिंता नहीं है, उन्हें पता है कि ये मूर्ख जनता है, ये हमारे नाम पे नीचे लड़ रही है, हमारा काम कर रही है, हमारा फ्री में ये वकील बनी हुई है, ये हमसे कभी नहीं पूछने वाली कि हमने जो सेट किया था एजेंडा वो पूरा हुआ या नहीं हुआ। ऐसे बड़े बड़े झूठ बोलते हैं। अभी एक लड़के ने पार्टी बनाई, मैं उसका छह पॉइंट उसमें पूछ रहा था, सुन रहा था, उसने छह पॉइंट नए बनाए हैं। वो छह पॉइंट ऐसे हैं, झूठ का पुलिंदा है, उनमें से एक पॉइंट पूरा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? उस लड़के की पार्टी के दो चार पाँच एमएलए आ जाएँगे, दस आ जाएँगे, बीस आ जाएँगे, आए या ना आए क्या पता। अरे भाई, जब तक तुम्हारा बहुमत सेंट्रल गवर्नमेंट में नहीं होगा, जब तक तुम्हारा स्टेट गवर्नमेंट में नहीं होगा, तुम कुछ नहीं कर सकते। दिल्ली का जो स्टेट गवर्नमेंट वाला है वो बेचारा रोज हाथ जोड़े खड़ा रहता है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट वाला उसको पूछता नहीं और अपना आदमी वहाँ बैठाया हुआ है। तो पॉलिटिक्स के जो खेल हैं बड़े तरीके के, बड़े रंग बिरंगे हैं, मगर सबसे आसान है इकट्ठा होना। अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं तो अपने एरिया के पॉलिटिशियन को बोल सकते हैं, और हम ज्यादा इकट्ठे हो जाते हैं तो अपने सांसद को बोल सकते हैं, और ज्यादा इकट्ठे हो जाते हैं तो चार सांसद को बोल सकते हैं, और पूरे देश में इकट्ठे हो जाते हैं तो हर काउंसलर को, हर एमएलए को, हर सांसद को बोल सकते हैं, अरे भाई तूने क्या कहा था और क्या कर रहा है और ये क्या हो रहा है, तू ठीक हो जा। मगर यहाँ क्या हो रहा है कि वो हमको लड़ा लड़ा कर, लड़ा लड़ा कर, लड़ा लड़ा कर आराम से बैठ के जीतते हैं। तो हमको लड़ना नहीं है।
तो हमको इकट्ठा होना है। We the people में हमेशा याद रखिए कि पॉलिटिक्स का जो डे होता है वो मनोरंजन का होता है, आपस में अपनी बुद्धि को तेज करने का होता है, वह मनस्य का नहीं होता, कटुता का नहीं होता। वो हमें हंसने और खेलने का होता है कि देखो पॉलिटिशियन हमें कैसे मूर्ख बनाता है और हम कैसे उसकी यहाँ चर्चा करते हैं। अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं तो पॉलिटिशियन को दस्त हो जाता है, क्योंकि पॉलिटिशियन कभी नहीं चाहता कि लोग इकट्ठे हो जाएं, क्योंकि अगर इकट्ठे हो जाएंगे तो उस पर दबाव बना देंगे, उस पर दबाव बना देंगे तो वो फिर आपका गुलाम हो जाएगा, फिर वो आपका सेवक, सच में सेवक हो जाएगा। और सेवक कौन होना चाहता है? यहाँ तो हर आदमी मालिक बनने के लिए आता है। उसने जो लाखों करोड़ रुपया खर्च किया है वो सेवा करने के लिए थोड़ी खर्च किया है, बस सेवा करेगा तो फ्री में कर देगा। ये भारत ऐसा देश है कि यहाँ अपने आप को सेवक कहता है और कई सौ करोड़ रुपया उसके लिए खर्च कर देता है कि तुम्हारा सेवक बनूंगा। अरे भाई कैसा सेवक है, जितना पैसा तूने इसमें खर्च कर रहा उतना वैसे तू दे देता तो वैसी सेवा हो जाती। तो यहाँ आते सेवक के नाम से हैं और सारे के सारे हमें गुलाम बना के चले जाते हैं और हम बेवकूफों की तरह गुलाम बन जाते हैं। पैर छुएगा, सारे काम करेगा, सारे धंधे करेगा। इससे निजात कैसे पाएं, इससे कैसे मुक्ति पाएं? इससे मुक्ति मिलना बहुत आसान है। हमारे जो ये जितने छोटे छोटे नेता हैं ये सभी पॉलिटिशियन बनने की लाइन में हैं। ये ध्यान देना कि चाहे कोई धम्म सभा हो, धम्म की सभा हो, या धम्म के पदाधिकारी हों, जैसे भारतीय बौद्ध महासभा है, बौद्ध संघ है, विश्व बौद्ध संघ है, फलाना संघ है, मतलब बौद्धों के जो बने हुए हैं, जो खास तौर से समण समाज में जो शेड्यूल cast के लोग जो बाबा साहब की बात मान के बौद्ध का करते हैं, या और भी मत हैं, उनके जो पदाधिकारी हैं कि बाबा है या संत हैं, या लड़कों के दल बल हैं, या कहीं सामाजिक संगठन है, या राजनीतिक संगठन तो हैं ही, या सरकारी कर्मचारियों के संगठन है, उनके भाषण का अगर आप एनालिसिस करेंगे और उनके भाषण को अगर आप ध्यान से सुनेंगे और देखेंगे तो सबके भाषण पॉलिटिक्स की तरफ जाते हैं। सारे के सारे जो भाषण हैं वो नेताओं की तरफ जाते हैं। सारे के सारे जो लोग हैं उनका गिला शिकवा किससे रहता है? प्रधानमंत्री से रहता है, संसद से रहता है, मंत्रियों से रहता है, सरकार से रहता है। अरे भाई धम्म का आदमी है, तेरा सरकार से क्या गिला है? अरे भाई आर्थिक काम कर रहा है, तेरा सरकार से क्या गिला है? अरे सामाजिक काम कर रहा है, सामाजिक क्रांति कर, तुझे सामाजिक चीजें देखनी है, तुझे उधर क्या कर रहा है, उस काम को पॉलिटिशियन करेगा। मगर हर आदमी की स्पीच पॉलिटिक्स के ऊपर है। इसका मतलब हर आदमी के अंदर की जो इच्छा है वो एमपी, एमएलए, मिनिस्टर, काउंसलर, पता ये सब बनने की है। इसलिए वो वही बोलता है जो उसके मन में होता है। ये एक नेचुरल सा सिद्धांत है कि जो हमारे मन में होता है हम वही बोलते हैं और वही आता है। और इसीलिए वो लोग पकड़े जाते हैं कि भाई तुम बात क्या करो, और इसलिए हम कामयाब नहीं होते। भाई सीधे सीधे पॉलिटिक्स पार्टी ज्वाइन कर लो या बना लो, उसमें चले जाओ, बेहतर है। काम करते हो कुछ तो बहुत सारे लोगों ने झूठ बोला, हमको कहा सामाजिक क्रांति हम कर रहे हैं, सामाजिक काम कर रहे हैं, हमारा पॉलिटिक्स से कोई लेन देन नहीं है, हमारा एजुकेशन से कोई लेन देन नहीं है, हमारा रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है। और थोड़े दिन बाद वो भी सारे, उन्होंने सबने भी पॉलिटिक्स पार्टियां अपनी अपनी बना ली।
और बाकी धंधे खत्म कर दिए। फिर ना सामाजिक बात रही, ना फिर वो धर्म की बात रही, ना फिर वो जो आर्थिक बात है वो रही, वो सब चीज़ें खत्म कर दी, सिर्फ़ पॉलिटिक्स में लग गए और मोटे मोटे चंदे वसूल करके, क्योंकि खर्चा बहुत होता है ना, वो कहते हैं कि देखो इतना रुपया इसमें खर्च होगा, इतना खर्च होगा, और सच में खर्चा होता है, क्योंकि शराब का पैसा है, शराब बांटनी है, गाड़ियों में घूमना है, होटलों में खाना खाना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, कहाँ दे, कौन देगा? पब्लिक देगी, हमारे जैसे मूर्ख देंगे, हमारे जैसे मूर्ख इस काम में लगे हुए हैं तो वो देते हैं, उनको बहकाया जाता है। तो इन सब चीज़ों से अगर ऊपर निकलना है और अपने आप को बचाना है और इस पॉलिटिकल सिस्टम को भी ठीक करना है, और ये मानने, ये ये सोचना चाहते हो कि पॉलिटिकल पार्टियाँ ठीक काम करें और हमारे अकॉर्डिंग काम करें, जनता के अकॉर्डिंग काम करें, लोगों को जो उन्होंने कहा है उसके अकॉर्डिंग काम करें, तो लोगों को इकट्ठा होना पड़ेगा। वो नहीं इकट्ठा होने देंगे, वो तो वोट लेकर निकल जाते हैं, बस बात खत्म हो गई। इसलिए अगर आप इकट्ठे होते हो तो जीतोगे, पॉलिटिकल पार्टी में कभी नहीं जीत सकते, कभी नहीं जीत सकते। उसका कारण ये है कि 6743 जातियाँ हैं, इनको बाबा साहब ने इकट्ठा करके S C S T O B C बनाया, मगर पॉलिटिक्स के अंदर S C S T O B C नहीं चलता। उन्होंने S C S T O B C खत्म कर दिया, तहस नहस कर दिया बाबा साहब का वो, उन्होंने जातियाँ खोल दी। अब जातियों के कैंडिडेट खड़े होते हैं, जातियों के नाम पे वोट पड़ती हैं। जाति जब वोटर लिस्ट होती है तो उसमें ये देखते हैं किस जाति के कितने हैं, और ये मान लेते हैं कि ये इस जाति का तो इसको देगा, इस जाति का तो उसको देगा। इसलिए जो कैंडिडेट खड़े जाते हैं वो दो बात के लिए खड़े किए जाते हैं। एक तो ये पैसा कितना देगा या कितना खर्च करेगा, इसके पास पैसा कितना है, यानी कि ये पैसे वाला होना चाहिए क्योंकि पैसे का खेल है, पैसा बटेगा, शराब बटेगी, पैसे खर्चा है। और दूसरा ये देखा जाता है कि इसकी जाति कौन सी है, उस क्षेत्र में इसकी जाति का कितना वोट इसको मिल सकता है और दूसरी जाति का कितना इन्फ्लुएंस है। तो हम तो जहाँ से बाबा साहब लेके आए थे वहीं पहुँचा दिए, जातियों से मुक्ति लेके आए थे और जातियों में ही हमको हमको डाल दिया। तो हम तो वहीं पहुँच गए हैं जहाँ से बाबा साहब ने हमको खींचा था। तो हमारा कारवां तो वहीं पड़ा हुआ है जहाँ से बाबा साहब लेके आए थे। इस कारवां को अगर ठीक करना है तो हमें दोबारा से S C S T O B C बनना पड़ेगा। तो S C S T O B C बनेंगे तब थोड़ी सी कहीं बात अच्छी बनेगी, और फिर इसको समण में बदलना पड़ेगा। कुछ लोगों ने इसको बहुजन में बदला, फिर बहुजन के नाम से एक पार्टी बन गई तो वो बहुजन उन्हीं का रजिस्टर्ड हो गया। कुछ लोगों ने इसको मूल निवासी में बदला तो मूल निवासी की पार्टी बन गई, मूल निवासी के भी सामाजिक संगठन बन गए, तो मूल निवासी बहुत छोटा सा हो गया। मगर समण संघ छोटा नहीं होगा, ये ध्यान रखना, क्योंकि इसमें राजनीतिक पार्टी कभी ज़िंदगी में बनेगी नहीं। जिसको राजनीति करनी है वो जाए और राजनीति करे, समण संघ कभी भी राजनीति में नहीं जाएगा। इसलिए समण संघ हमेशा चलेगा, इसलिए समण संघ लगातार चलेगा। इसलिए हर व्यक्ति को समण संघ में आके इकट्ठा होना पड़ेगा, क्योंकि समण संघ उन लोगों का संघ है जो लोग ना राजनीति में जाएँगे, ना लोग कहीं कुछ नेतागिरी करेंगे, ना यहाँ व्यक्तिवाद आएगा, ना यहाँ पदाधिकारी बनेंगे, ना यहाँ पैसा लेंगे, ना यहाँ कोई इस तरह का कोई काम और धंधा होगा कि ये कहीं संगठन में बदल जाए, ऐसा कोई काम नहीं होगा। और यहाँ पर हमेशा जो डिसीजन होगा वो संघ ही करेगा। अभी तो संघ छोटा है, संघ तो वैसे बहुत बड़ा है, मगर जो इसके एक्टिव मेंबर हैं वो थोड़े हैं, तो वो थोड़ा डिसीजन लेते हैं। तो अभी तक एक भी डिसीजन समण संघ में गलत नहीं हुआ और हो भी नहीं सकता, क्योंकि सब लोग इसमें जागरूक आ रहे हैं। जो मरे हुए लोग थे, जो लाश थे, वो चले गए छोड़ के, जो जिंदा थे, जो जागरूक थे, वो रुक गए यहाँ। तो वो सब बहस करते हैं। क्यों बहस करते हैं? क्योंकि यहाँ कोई किसी की रोटी नहीं खाता, यहाँ सब रोटी अपनी अपनी कपड़े में बांध कर लेके आते हैं, तो कोई किससे दबेगा क्यों? अगर यहाँ कोई एक व्यक्ति ये करे कि आज समण संघ की मीटिंग है और भाई इससे दो दिन पहले मेरे घर पे दावत है, तो जिसकी रोटी खाएगा, जिसके रसगुल्ले उड़ाएगा, जिसकी चाट पकौड़ी खाएगा, उसकी बात को कैसे काटेगा? और कहीं मुर्गा दारू मिल गया तो फिर तो उसी का गुलाम हो गया। एक मुर्गे और एक दारू में पूरा गुलाम, पूरा विचार गुलाम हो जाता है। तो समण संघ ने यह देखा कि जो पुराना तरीका था, पुराने तरीके में लोग क्यों नहीं गुलाम हुए? क्योंकि वहां कोई हलवाई नहीं चलता था, अपनी रोटी ला अपनी खा, और बहुत ज्यादा इतना का दो रोटी एक्स्ट्रा लेके आ, कोई कोई राह चलता आ जा, कोई पथ पर चलता आ जा, कोई दूर से आ जाए, खाना कम पड़े तो उसके लिए लेके आ। तो यहाँ कोई किसी की गाड़ी में बैठ कर नहीं जाता, क्योंकि कोई किसी गाड़ी में बैठ कर जाएगा, पेट्रोल खर्च करेगा तो उसकी निगाह झुकी रहेगी, अरे चार हजार का पेट्रोल खर्च किया है इसने, हमें लेके आया है, इसकी एक आध गलत बात मान लो तो मान लेगा। मगर यहाँ कैसे मानेगा? यहाँ तो नियम बनाया हुआ है, गाड़ी में बैठेगा तो बराबर का पैसा और बराबर का जो टोल टैक्स है वो देगा, तब गाड़ी में बैठेगा और देना पड़ेगा पैसा, उसको नियम है। तो कड़क के बोलेगा, गाड़ी में भी जो विचार बोलेगा तो सही बोलेगा, फिर झुकेगा नहीं किसी भी हालत में। तो यहाँ तो कोई पद है नहीं कि पता चला कि कोई एक आदमी ऊपर बैठ गया, उसने अपने चार चमचों को पद दे दिया, चार चमचों ने नीचे चार चमचों को पद दे दिया, उनको कह दिया कि तुम ऊपर आओगे, तुम नीचे आओगे, और वो गलत बात को भी हाँ कह रहे हैं, तर्क ही नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ तो कोई पद नहीं है। जब पद नहीं है तो मिलेगा क्या? जब मिलेगा कुछ नहीं तो सही बात कहेगा, तो सही बात करेगा। तो ये सारे नियम पुराने हैं, इसलिए समण संघ में सही बात होगी और ऑलवेज सही बात होगी, हमेशा होगी। और समण संघ के टुकड़े नहीं हो सकते, क्योंकि समण संघ कोई पॉलिटिकल पार्टी तो है नहीं, कोई सामाजिक संगठन तो है नहीं कि इसमें पैसा आ रहा है तो पैसा बांट लेंगे तो इसके दो टुकड़े कर लिए, चार कर लिए, कोई टुकड़े करके इसके करेगा भी क्या? पैसा लेगा नहीं, क्योंकि साफ साफ है वी the people समण संघ कभी जिंदगी में पब्लिक से पैसे लेगा ही नहीं, तो पैसा तो इकट्ठा होगा नहीं। तो लालची आदमियों को तो अंदर वैसे ही मन मर जाता है, कह रहा है यार ये क्या बवाल है, यहाँ तो ना पैसा लेते हैं ना ही देते हैं, यहाँ तो हिसाब भी देना पड़ेगा। अभी डॉक्टर्स की मीटिंग हो रही है छब्बीस तारीख को, हर आदमी अपना खाने का पैसा दे रहा है, हर आदमी वहाँ अरेंजमेंट का पैसा दे रहा है। ढाई सौ से लेके तीन सौ लोग करीब लगभग आएंगे, ज्यादा भी हो सकते हैं।
तो उनके पैसे का हिसाब होगा, वहाँ जो इस काम को देख रहे हैं, जब मीटिंग खत्म हो जाएगी सारा हिसाब बनाएँगे। पैसा ज़्यादा खर्च किया उन्होंने तो उनकी ज़िम्मेदारी, वो अपनी जेब से देंगे, हज़ार से ज़्यादा खर्च हुआ। और पैसा अगर कम खर्च हुआ तो उनकी समझदारी तो वो पैसा वापस करेंगे। चाहे भले ही दस रुपया हिस्से में आए, वापस होगा, आपके अकाउंट में पहुंचेगा पैसा एक एक पैसे का हिसाब होगा, आपको हिसाब मिलेगा। तो चोरी कहाँ होगी? तो कौन इसमें दारू पी जाएगा? तो खाए पिए तो अपनी पिए, अगर पकौड़ी खाए तो अपनी खाए, यहाँ तो कोई पेट्रोल का पैसा भी देगा तो अपनी जेब जेब से देगा, वो भी अलाउ नहीं है। तो कैसे समर संघ को कोई ठेठ ठेस पहुंचेगी? इसलिए समर संघ में तेज़ी से लोग जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं। क्यों जुड़ते जा रहे हैं? दो कारण है। एक तो ये पुराने हमारे खून के अंदर है और दूसरा ये है कि ये बिल्कुल शुद्ध है और शुद्ध था, शुद्ध रहेगा। और इसमें भरोसा पहले भी था, भरोसा भी है, क्योंकि इसमें बेभरोसे का कोई आदमी रुक ही नहीं सकता। क्या क्या सोच के रुकेगा? ना यहाँ पैसा मिलता है, ना यहाँ पद मिलता है, ना प्रतिष्ठा मिलती है, ना यहाँ मंच है, ना यहाँ माला है, ना यहाँ माइक है, ना यहाँ वाहवाही है, ना यहाँ पोस्टर पर फ़ोटो छपते हैं, ना यहाँ बैनर लगते हैं, ना यहाँ बिल्ले लगते हैं। यहाँ तो सारे नीचे ज़मीन पे बैठते हैं और जिसको बोलना हो वो खड़े होकर बोल देता है। कोई बूढ़ा हो, हमारे जैसा हो तो स्टूल पे स्टूल पे कहीं साइड वाइड में बैठ के अपनी बात कह लेता है कि भैया मेरे बस की ज़्यादा देर खड़ा होना नहीं है, बात बोलनी है तो कहीं इधर उधर कहीं बैठ कर लेगा। तो ना मंच है, ना माला है, ना माइक है और सारे बराबर हैं। सभा तब तक चलती है जब तक अंतिम व्यक्ति ये ना कहते कि मेरी ये बात है, सबकी सुनी जाती है। तो कहेगा भी क्या? जुड़ने जोड़ने के अलावा यहाँ कोई बात होती नहीं। जुड़ना है जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है। यहाँ कोई चुनाव में तो खड़ा करना नहीं है, यहाँ कोई पैसे का बंटवारा तो है नहीं, यहाँ कोई पद का बंटवारा तो है नहीं। पद का बंटवारा हो तो अलग कोने में जाके बात करेगा, पैसे का बंटवारा हो तो कान में जाके बात करेगा, और कहीं शराब की पार्टी करनी हो समाज के पैसे से तो बिल्कुल ही अलग जाके बात करेगा जो किसी को पता ना चले। यहाँ ऐसा झगड़ा है नहीं। तो इसलिए ये सारे के सारे नियम जो पुराने हैं वो इतने कमाल के हैं कि अगर ये सारे नियमों पे आप चले तो इकट्ठे तो आप हो ही रहे हो और बहुत तेजी से हो जाओगे, जैसा कि मीटिंग लगातार चल रही है उत्तर प्रदेश के अंदर, हरियाणा के अंदर, मध्य प्रदेश की भी सांची में मीटिंग की डेट आने वाली है, वहाँ भी तैयारी चल रही है। और इसके अलावा पंजाब में मार्च में अंदर मीटिंग है, दिल्ली की मीटिंग हर महीने होती है, अगले हफ़्ते भी मीटिंग है दिल्ली की, अगले हफ़्ते नहीं बल्कि उन्नीस तारीख की है, कल की मीटिंग है, हर महीने यहाँ मीटिंग होती है। तो मीटिंगें लगातार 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 बढ़ती जा रही हैं। सात महीने के अंदर हमने तो सोचा नहीं था, क्योंकि हम सोचते नहीं, हम तो सिर्फ़ करते जाते हैं जैसे बाकी लोग करते जाते हैं, मगर उम्मीद से भी ज़्यादा काम हो गया, इतना उम्मीद से ज़्यादा काम हो गया जिसका सोचा नहीं था। तो सोचा भाई कैसे उम्मीद से ज़्यादा काम हो गया, लोग तो दस दस साल लगे लगे रहते हैं, एक एक मीटिंग नहीं कर पाते, ये कैसे हो रहा है सात महीने के अंदर इतनी सारी मीटिंग लग रही थी सारे, क्योंकि सच्चाई से काम मन से संतुष्टि से हो रहा है और सबको दिखाई दे रहा है कि जुड़ने में फ़ायदा है।
और जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और जिद है जुड़ने की, और जहाँ जुड़े हैं वहाँ जीते हैं। इसलिए जिन जिन को भी सक्रिय काम करना है वो यहाँ चैट बॉक्स में अपना नंबर छोड़ दें या अपने किसी साथी को बोलें कि मुझे यहाँ से जुड़ना है, काम करना है, आके अंदर आके देखें। दरअसल बहुत सारे लोग इसको बाहर से देख रहे हैं, अच्छी बात है बाहर से देख रहे हैं, मगर अंदर आने का कोई पैसा नहीं है, सदस्यता का कोई पैसा नहीं है, और सदस्यता का कोई रजिस्टर नहीं है, और सदस्य होने का कोई फार्म भी नहीं है, कोई फॉर्मेलिटी नहीं है, कोई औपचारिकता नहीं है। क्यों नहीं है? समण संघ में जो व्यक्ति पैदा हो गया वो समण संघ का मेंबर है, उसका राइट है, उसको राइट को समण संघ के एक्टिव मेंबर भी खत्म नहीं कर सकते। मैं किसी को ये नहीं कह सकता कि तुमने अगर केड़ा बोला तो तुम समण संघ के मेंबर नहीं हो, क्योंकि जितना राइट उस व्यक्ति का है उतना मेरा है। मैं मीठा बोलूं मेरी मर्जी है, वो केड़ा बोले उसकी मर्जी है, मैं सही बोलूं मेरी मर्जी है, कोई और ज्यादा सही बोले उसकी मर्जी है, मगर मेंबर दोनों ही है। मेंबर रहेंगे इसके अंदर, क्योंकि वो उनका जन्मजात अधिकार है, उनका समण संघ में पैदा होने का अधिकार है। इसलिए इस मेंबरशिप को संभाल के रखिए और इसको बढ़ाइए आगे। हाँ, एक, एक स्थिति में आपकी मेंबरशिप जा सकती है जब आप समण संघ के विरुद्ध काम करें और संघ आपको निकाला दे दे। ये पहले भी होता था, आपने देखा होगा पंचायत में हुक्का पानी बंद कर दिया। ये पंचायत का हुक्का पानी बंद करना हमारी परंपरा है। ये पंच, पंचायत का मतलब है, आयत माने होता है खिड़कियां पाली के अंदर, पंच माने होता है पांच, यानी पांच सील की जो खिड़कियां हैं उससे बाहर कर दिया, आदमी उसका विरुद्ध हो गया, अब वो समण में नहीं है, समता में नहीं है, अब वो बमण हो गया, उसको निकाल के बाहर फेंक देते हैं, चलो भैया अपना काम करो, अभी तुम पंचायत के लायक लायक नहीं हो, तो panchseela के लायक लायक नहीं हो, या सारे लोग जितने बैठे हैं उनके लायक लायक नहीं हो। जब हो जाओगे शुद्ध तो फिर आ जाना। अंदर संघ ले भी ले लेता है, संघ निकाल भी देता है, संघ ले भी लेता है अगर ठीक हो जाए। संघ बड़ा कठोर भी है और संघ बड़ा मुलायम भी है। इसलिए यहाँ जो मेंबरशिप आपकी है और जो ये समझ में आता है ये बहुत कीमती है, इसकी रक्षा कीजिए, इसको आगे बढ़ाइए, इसका फायदा होगा। संघ में जब भी लोग आए हैं उन लोगों को फायदा हुआ है। संघ लोगों से बनता है, फायदा हुआ है। लोगों की तो बात छोड़िए, संघ में जब भी जानवर रहते हैं उनको फायदा होता है। बंदर आज भी संघ में रह रहते हैं, कुनबे में रहते हैं, इसलिए जीतते हैं। शेर भी संघ में रहते हैं, इसलिए जीतते हैं। भेड़ बकरियां भी संघ में रहती हैं, इसलिए जीतती हैं। ये सारे जानवर छोटे छोटे चींटियां भी संघ में रहती हैं, इसलिए जीवित हैं। अगर ये अलग अलग चारों तरफ भगे तो सारी चींटियां मारी जाएं, हजारों चींटियां मारी जाती हैं फिर भी बच जाती हैं क्योंकि संघ में रहती हैं। इसलिए संघ में रहना हमेशा अच्छा होता है। दुनिया में आपको एक आदमी नहीं मिलेगा, एक पागल भी ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कहता हो कि इकट्ठे रहने में नुकसान है, चाहे किसी को ये पता हो या ना पता हो कि फायदा क्या है, मगर नुकसान कोई नहीं है और उस काम को जरूर करना चाहिए।
जिसमें नुकसान नहीं है, क्योंकि जिसमें नुकसान नहीं है, एक फ़ायदा तो ये हुआ कि नुकसान नहीं है, हो सकता है इसमें कुछ फ़ायदा हो, तो अंदर आइए, यही पसी को आके देखिए, थोड़ा काम कीजिए, थोड़ी मेहनत कीजिए। यहाँ तन और मन से काम होता है, धन की ज़रूरत नहीं है। धन को अपने पास रखिए, धन की श्रमण संघ में कभी ज़िंदगी में ज़रूरत पड़ेगी नहीं, पब्लिक से कभी पैसा लेगी नहीं। यहाँ जो सक्रिय लोग हैं वो काम चला लेते हैं, वो बड़े डेडिकेटेड लोग हैं, छोटे मोटे खर्चे वो उठा लेते हैं, कोई समस्या नहीं। और यहाँ कोई ऐसी अय्याशी नहीं होती कि कार में जाना है या इसमें जाना, जो जाएगा अपने पैसे जाएगा। यहाँ पब्लिक के पैसे से, चंदे से पैसे से कोई रोटी खाने के लिए, शराब पीने के लिए यहाँ कोई तैयार नहीं है। सब यहाँ बहुत बढ़िया और अच्छे आदमी हैं। आज जो यहाँ एक सौ बयासी लोग जुड़े हुए हैं, ये गारंटेड अच्छे आदमी हैं। इसलिए जुड़ते रहिए और जोड़ते रहिए, जुड़ते रहिए और जोड़ते रहिए। जीत निश्चित है, 200% की गारंटी है, क्योंकि पहले जीते हैं हम, इसलिए फिर जीतेंगे। किसान इकट्ठे हुए, जीत गए, साल ज़रूर लगा उनको, मगर जीत गए। और आपको एक मैसेज दे गए कि लगे रहना, लगे रहना, डटे रहना, डटे रहना, निश्चित जीतोगे। यही रास्ता है हमारे पास में, क्योंकि संविधान भी यही कहता है और बाबा साहब भी यही कहते हैं, ऑर्गेनाइज यानी संघ में रहो। और बुद्ध तो कहते ही हैं, संघं शरणं गच्छामि। धन्यवाद।
बोलिए बोलिए सर, बोलिए। कटके जी।
सर अगर इजाजत है तो मैं दो चार मिनट लेना चाहता हूँ सर।
जय भीम साहब नमो बुद्धाय।
बोलिए सर, बोलिए।
सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम, जय संविधान।
नो।
SudhirRajSingh सर ने जो बताया उसी को मैं एक्सटेंड करना चाहता हूँ, जो कि बाबा साहब की क्या भूमिका थी। SudhirRajSingh सर ने कहा कि पहले हमें इकट्ठा होना है, पहले हमें संघ बनाना है, संघ बनाने के लिए क्या करेंगे हम, और उसके बाद पॉलिटिकली हमारा क्या होगा। बाबा साहब ने एनिहिलेशन ऑफ cast में कहा है कि every political revolution precedes culture and social revolution. Baba Saheb कहते हैं कि पहले कल्चरली और सोशली आप इकट्ठा हो जाओ, पॉलिटिक्स इज आउटकम, ऐसा बाबा साहब का कहना था। इसीलिए बाबा साहब ने 1920 से आंदोलन शुरू किया। 1927 में महाड़ के सत्याग्रह में बहुत सारी अचीवमेंट हुई। 30, 31, 32 की राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उसका परिणाम हुआ। 1935 का एक्ट 70% बाबा साहब के विचारों पर आधारित था। फिर 1936 में बाबा साहब ने 16 साल के बाद पॉलिटिकल पार्टी बनाई जिसका नाम इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी था। उसके बाद 1942 में फिर, अ, शेड्यूल cast फेडरेशन बनाया और 1956 में बाबा साहब ने महापरिनिर्वाण से पहले रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की भूमिका बनाई थी, उसका संविधान भी बनाया है। अगर ये देखा जाए तो बाबा साहब कहते हैं कि पहले सोशली और कल्चरली अगर इकट्ठा हो गए तो पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली आप स्ट्रांग हो जाओगे। वही बात बाबा साहब ने फिर स्टेट्स एंड माइनॉरिटीज में कही, जो संविधान का एक छोटा सा स्वरूप था।
और बाबा साहब 1938 में 10 मई 1938 में जब नागपुर आए थे तो नागपुर की सभा में बाबा साहब का संदेश है कि 1937 की इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी के 20 लोग चुन कर आए थे बॉम्बे लेजिस्लेटिव असेंबली में। उस वक्त बाबा साहब कहते थे कि 1920 से लेके तो 1938 तक 18 साल में हम लोगों ने क्या सोशली काम किया है, कितना हम संगठित हुए, कितना हमारा संघ बना है। अब हमने पॉलिटिकल लोगों को चुना है, जो कि चूंकि आज पॉलिटिक्स का विषय, इसलिए मैं इसके ऊपर बाबा साहब की क्या भूमिका थी इसके ऊपर बात कहना चाहूंगा और फिर विद द पीपल से वो कैसा कनेक्ट है। तो बाबा साहब कहते हैं कि जितने भी 20 लोग हमारे चुन कर आए हैं नागपुर में, उस वक्त सवेरे बाबा साहब आए थे और शाम को 20,000 लोगों की मीटिंग हुई थी। उन्होंने कहा था कि हम टेस्ट करेंगे कि हमने 1920 से जो सोशल और कल्चरल काम किया है, तो उसका नतीजा ये हुआ कि 1937 में हमारे 20 लोग चुन के आए। लेकिन बाबा साहब कहते हैं कि ये पॉलिटिकल लोगों के ऊपर क्या आपका सोशल प्रेशर है? अगर है तो जैसे नागपुर में मीटिंग लगाई, ऐसे हर डिवीजन लेवल पे एक मीटिंग लगाओ और पॉलिटिकल लोगों, लोगों को सोशल सभाओं में बुलाओ और उनको पूछो कि उन्होंने प-, सभागृह में कितना कुछ समाज के लिए काम किया है और उनका तुम ऑडिटिंग करो, सोशल ऑडिटिंग करो, और अगर वो सही पाते हैं तो ही उनको पॉलिटिक्स में रहने दो, अदरवाइज अगले वक्त उनको चेंज कर दो। इसका मतलब ये हुआ कि बाबा साहब कहते हैं कि जितने भी चुने हुए लोग हैं, उन चुने हुए लोगों की जिम्मेदारी है कि क्या उन्होंने समाज के प्रति और उनके आर्थिक उन्नति के प्रति और संगठित रहने के प्रति कितना काम किया है। ये एक बाबा साहब कहते हैं। और बाबा साहब दूसरी बात ये भी कहते हैं कि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को जब तक हम लोग सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी में कन्वर्ट नहीं करेंगे तब तक हम लोग सक्सेसफुल नहीं होंगे। तो इसका मतलब है कि पहली बात तो 1956 के बाबा साहब के चले जाने के बाद क्या हम सोशली और कल्चरली इकट्ठा हुए हैं, क्या हमने हमारा संघ बनाया है? तो इसका आंसर आज ये है कि हम नहीं बने हुए।
अब तो बहुत हुई।
क्यों? क्योंकि बाबा साहब कहते हैं कि equality is another name of democracy. समता है ये डेमोक्रेसी का दूसरा नाम है, और समता तभी आती है जब, जब हम लोग कल्चरली और सोशली इक्वल हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं। तो बाबा साहब के चले जाने के बाद हमने पॉलिटिकल व्हील तो बनाई हमारी, लेकिन सोशल व्हील को चेंज करने के लिए हमारी पॉलिटिकल व्हील नहीं बनी। और इसका नतीजा ये हुआ कि पिछले साल का सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बजट है 30,42,000 करोड़ का हमारा बजट है सेंट्रल गवर्नमेंट का, उसमें बाबा साहब ने जो प्लानिंग कमीशन का जो रेजोल्यूशन बनाया था उसमें ये कहा गया कि एस सी एस टी के लिए 10% बजट अलोकेट होना चाहिए।
हेलो। नमस्ते, क्या कर रहा है?
तीस लाख में से सिर्फ पिछले साल सेवेंटी टू थाउजेंड करोड़ का अलोकेशन हुआ एस सी एस टी के लिए।
तिवारी जी कहाँ?
ये क्यों हुआ? क्योंकि पॉलिटिकल लोग जागरूक नहीं हुए, इसीलिए तीन लाख करोड़ का बजट होना चाहिए था, लेकिन हुआ सेवेंटी टू थाउजेंड करोड़ का। इसका मतलब है कि हम लोग इकट्ठा नहीं हुए तो हमारा पॉलिटिकल प्रेशर नहीं बना है, सोशल प्रेशर नहीं बना है, इसलिए पॉलिटिकल लोग अवेयर नहीं हुए हैं।
काली रोटी।
और अगर हमको ये करना है तो हमें, अगर हम लोग सोशली इकट्ठा हुए और कल्चरली इकट्ठा हुए तो हम पॉलिटिकल लोगों के ऊपर प्रेशर खड़ा करेंगे।
रोटी नीचे ही मिल जाती है उड़े
और हमारे लोग जैसे कि 10% ईडब्ल्यूएस का जो आरक्षण दिया गया है जो कि एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है, कितने पॉलिटिकल पार्टियों ने जो कि सब एस सी एस टी के लोग हैं, चाहे वो कांग्रेस में हो, चाहे वो बीजेपी में हो, चाहे वो bsp हो या कोई भी पार्टी में हो, इन्होंने कितने एक, एक सौ इकतीस लोगों ने कितना विरोध किया ईडब्ल्यूएस का आरक्षण के लिए, अभी नहीं दिखाई देता है। इसका मतलब है कि हम लोग सोशली इकट्ठा नहीं होने की वजह से पॉलिटिकली हमारा व्हील ही नहीं बना है। हम चाहे किसी भी पार्टी में हो, लेकिन एस सी एस टी में हो तो हमारा प्रेशर नहीं बना हुआ, इसीलिए एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल निर्णय हो रहे हैं। इसीलिए हमको आज के तारीख में सोशली और कल्चरली इकट्ठा होना ये सबसे बड़ी जरूरी है। और वी द पीपल यही काम कर रहा है। वी द पीपल चाहता है कि अगर हम लोग इकट्ठा हो जाए और हमारे विचार एक दूसरे के साथ जुड़े तो हमारी सोशल विल बनेगी और सोशल विल पॉलिटिकल विल के ऊपर प्रेशर लाएगी, तभी जाके हमारे रिजल्ट ओरिएंटेड काम बनेंगे। इसीलिए वी द पीपल की जरूरी सबसे ज्यादा आज है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Sadhu साधु।